फ्रेंड्स, आज आमिर खान जी का एक मूवी का एक बहुत फेमस टैगलाइन याद आ रहा है, जो जीता वही सिकंदर, जो जीता वही सिकंदर। मेरे नवंबर twenty twenty one exams वाले फ्रेंड्स और दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन वाले फ्रेंड्स, इस टैगलाइन को अपना मोटिवेशन बनाइए और स्टार्ट कीजिए अपने स्टडीज को। Friends, you all are watching K S classes and myself C A Karan Shaw, and आज का टॉपिक है studies plan for November twenty twenty one and December twenty twenty one exams part one. Friends, अगर मैं बात करूं नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन एग्जाम्स का, जो बेसिकली सीए के एग्जाम्स होते हैं, उनके लिए अप्रॉक्सीमेटली एक सौ अड़तीस डेज टाइम है। एक सौ अड़तीस डेज टाइम। सर, आप एक सौ अड़तीस डेज टाइम कहां से कैलकुलेट कर रहे हो? सो फ्रेंड्स, आज है इलेवेंथ जून, मैं आपको पांच दिन दे रहा हूं from eleventh June to fifteenth June. आराम से एंजॉय करो, मस्ती करो, जो करना है करो। सिक्सटींथ जून से आपको अपने स्टडीज को स्टार्ट करना है सीरियसली। सिक्सटींथ जून से आपको अपने स्टडीज को स्टार्ट करना है सीरियसली। सो जून में आपके पास है फिफ्टीन डेज टाइम, जुलाई में थर्टी वन डेज टाइम, अगस्त में थर्टी वन डेज, सितंबर में थर्टी डेज एंड अक्टूबर में thirty one days. In total one thirty eight days time है आपके पास। और इस एक सौ अड़तीस डेज टाइम में आपको at least four to five times four to five times अपने एट सब्जेक्ट्स को कवर करना है। फ्रेंड्स, आप सबको मेरा ये प्लान बहुत काम में आएगा। मेरा प्लान है two P plus two T. Two P means practicals, two subjects practical practicals के, और two T means two subjects theory के। सो एवरी डे आपको two practical subjects and two theory subjects लेकर चलना है। मैं जानता हूं कि बहुत जन के क्लासेस चल रहे होंगे, सो आपका हर दिन कम से कम छह से सात घंटा क्लासेस में जाता होगा। So remaining seventeen to eighteen hours आपके पास है, जिसमें से आपको seven to eight hours time निकालना है फॉर सेल्फ स्टडीज। एंड इस सेल्फ स्टडीज में आप ये चार पेपर लेके चलोगे, जिसमें से दो पेपर्स प्रैक्टिकल्स के होंगे एंड दो पेपर्स थियरी के होंगे। Two P plus two T model.
Friends, एक और इंपॉर्टेंट बात ध्यान रहे कि आप फर्स्ट टाइम जो कवर करोगे अपने आठों पेपर को वो विद इन सिक्सटी डेज cover करोगे, with in sixty days cover करोगे फर्स्ट टाइम। सेकेंड टाइम आप फोर्टी डेज में अपने एट पेपर्स को कवर करोगे। सो फर्स्ट टाइम आपने सिक्सटी डेज में एट पेपर्स कवर किया, सेकेंड टाइम आपने फोर्टी डेज लगाया एट पेपर्स को कवर करने का। सो, अगर आप सिक्सटी एंड फोर्टी डेज लगा रहे हो अपने दो रिविजन्स में, तो I think कि आपका रिमेनिंग टू रिविजन्स अच्छे से हो जाएगा एंड रिमेनिंग टू रिविजन्स आपको लास्ट थर्टी एट डेज में करना है। सो लास्ट थर्टी एट days में अगर आप थर्ड रिविजन्स अराउंड ट्वेंटी डेज में करते हो तो आप फोर्थ रिविजन एटीन डेज में कर सकते हो। सो राउंड अबाउट आपको फोर टाइम्स रिविजन करना है my dear friends. ऐसा भी हो सकता है कि अगर आपने फर्स्ट टू रिविजन अच्छे से किया है तो लास्ट थर्टी एट डेज में आप तीन बार भी रिविजन कर सकते हो। कैसे? fifteen days, thirteen days and ten days. So आपका फिर फाइव टाइम्स रिविजन हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये था आपका revision two P plus two T model. एक इंपॉर्टेंट बात और कि आप जब भी थियरी पेपर स्टार्ट करोगे तो लास्ट टाइम रिविजनरी नोट्स अभी से रेडी करोगे, जिसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड करके रखा हूं अपने यूट्यूब चैनल में, आप उसे देख सकते हो ऊपर दिए हुए लिंक में क्लिक करके। जब आप प्रैक्टिकल्स करोगे तो आपको फॉर्मूला कॉपी अलग रखना है और अपना मास्टर सम्स बनाते चलना है, उसका भी वीडियो का लिंक ऊपर दिया हुआ है, आप क्लिक करके देख सकते हो। सो थियरी पेपर में आप लास्ट डे रिविजनरी नोट्स अभी से प्रिपेयर करोगे, प्रैक्टिकल्स में formula copy and master sums अभी से रेडी रखोगे। अब जो दिसंबर वाले फ्रेंड्स हैं उनको सब कुछ यही करना है, बट उनके पास एक्स्ट्रा और थर्टी डेज है। नवंबर का और एक्स्ट्रा थर्टी डेज आपका जुड़ जाएगा और आपके पास अब एक सौ अड़सठ डेज टाइम है फ्रॉम सिक्सटींथ जून ऑनवर्ड्स। और आप अगर चाहो तो you can revise your syllabus at least six times my dear friends, at least six times. Friends, ये है मेरा पार्ट वन जिसमें मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि नंबर ऑफ डेज कितना है अभी आपके पास, two P plus two T model. मैंने आपको ये भी बताया कि हर एवरी डे अभी से आपको seven to eight hours self studies में देना है। ये भी बताया मैंने कि आप किस तरीके से लास्ट डे रिविजनरी नोट्स अभी से तैयार करो और formula copy and master sums अभी से डेवलप करो। My dear friends, part two जो है इसका वीडियो मैं उसमें डिटेल में बताऊंगा कि आप किस तरीके से two P plus two T को इंप्लीमेंट करोगे। With this, I am going to end this lecture, my dear friends. Thank you so much for watching K S classes. And if you are liking my video, my dear friends, then please do share, do like and do comment. And please don't forget to subscribe our channel. Thank you.